हलो फ्रेंड्स आप सभी कोई कैसे हैं आसकरते हैं आप लोग अपने घरों में सुरक्षित होंगे अच्छी रीती से पढ़ाई कर रहे होंगे अपना ध्यान दे रहे होंगे और हम लोग अभी हम लोग जारखंड की इतिहास में जनजातियों के बारे में देख रहे हैं कल हमने महली जनजाती और माल पहाड या आदम जनजाती से संबंदित कुछ महत्तपून बातों को देखे थे कुछ महत्तपून को देखे थे तो आज हम लोग गोंड जनजाती और चेरो जनजाती के बारे में हम लोग कुछ महत्तपून को देखेंगे जो हरे के एक्जाम्स के काफी महत्तपून होंगे है ना तो जादा देर ना करते हुए आज के क्लास को हम लोग सुरू करते हैं सबसे पहला कोश्यन है भारत की सारवदिक जनसंख्या वाली जन जाती तो यह कोश्यन है कि भारत में सरवद्धिक जनसंख्यावाली जनजाती कौन है तो अभी हम लोग देख रहे थे संथाल जनजाती उराओं जनजाती मुंडा जनजाती है न तो लेकिन ये question पूछ रहा है कि भारत का सरवद्धिक जनसंख्यावाला जनजाती कौन है तो इसका answer होगा गोंड जन जाती गोंड जन जाती ना सिर्फ जार्खन में बलकि पूरे भारत में पूरे भारत में ये जन जाती पाई जाती है और जनसंख्या के द्रिष्टी से ये जन जाती पूरे भारत में सारवधिक जनसंख्या वाली जन जाती पाई जाती है तो उसका आंसर होगा गोंड जन जाती तीक है? समझ वाग गया? एगला question है जार्कण्ड में गोंड जन जाती का जमाओ इस्थल question आपसे ये पूच रहा है कि जो गोंड जन जाती है जार्कण्ड में किस किस जग्ये पे किस kis जीले पे ये गोंड जन जाती पाई जाती है तो इसका आंसर होगा जहारखंड में इनका जमाव गुमला, सिम्डेगा, रांची, पलामू, पूर्वी सिंभूम, पश्यमी सिंभूम और सराय केला खरसावा में पाया जाता है तो ये चीज़ को आप लोगो याद रखना है ध्यान देना है भले मैं ये डिटेल सोला में बता रहा हूँ इस तरह का क्वेशन आज सकता है है ना, तो फिर भी ये देखना है आप लोगो जानकारी के रूप में ये जानना ही है कि गोंड जान जाती कहा कहा पाई जाती है अगला क्वेशन है जार्खन के बाहर कहा कहा बसे हुए है ये गोंड जान जाती जार्खन राज के अलावा बाहर में कौन-कौन सैसे राज है जहां ये जान जाती पाई जाती है वैसे ये जान जाती पूरे भारत में पाई जाती है मतलब साउथ इंडिया को छोड़के उपर पूरे जितना नोर्थ इंडिया है उधर पूरे हरेक राजिये में पाई जाती है फिर भी हम लोग ये जानते हैं कि ये सबसे ज़्यादा चतिसगर, मध्यपरदेश, आंध्रेपरदेश, महराष्ट, बिहार, गुजरात, करनाटक, उडिसा ये वों पच्छीम बंगाल में बसे हुए हैं अगर हम लोग राजिय की बात करें कि भारत देश में सबसे ज़्यादा गोंड जन जाती कहां पाई जाती है तो वो होगा चतिसगर और मध्यपरदेश, ठीक है लेकिन अगर आप लोगों कॉश्चन में रहता है तो ये चतिसगर ही होगा सबसे ज़्यादा पाई जाती है चतिसगर में अगला कॉश्चन है गोंड जन जाती का संबंद किस प्रजाती है समूसे है अभी तक जितने भी जन जाती हम लोग पढ़े है हर एक जन जाती का किसी न किसी रूप से ये प्रजाती संबंद है तो इस गोंड जन जाती का जो संबंद है वो द्रविड प्रजाती समूसे है जैसा उराओ जन जाती हम लोग पढ़े महली जन जाती पढ़े का संबंध है गोंड जन जाती में भी ठीक है अगला question है गोंड जन जाती कितने वर्गों में विभक्त है गोंड जन जाती मतलब जो गोंड समाज है गोंड जाती है वो समाज कितने वर्गों विभक्त है तो इसका उत्तर होगा तीन वर्गों में पहला क्या है राज गोंड प बटे हुए हैं ये समाज ठीक है अगला कोस्यन है गोंड जनजाती के युवागरी को क्या कहते हैं हर एक जनजाती में हर एक युवाओं के लिए युवागरी होता है जहां पर वे धार्मिक सिक्षा, समाजिक सिक्षा नदब ये सब हासिल करते हैं उनके समाज में किस तरह का कल्चर है, संस्क्रीटी है ये सब को जानने के लिए ये युवागरा बनाया जाता है तो ये जो गोंड जन जाते हैं जो युवागरी होते हैं उसको हम लोग घोटूल कहते हैं घोटूल, तीक है याद रखिएगा, घोटूल अगला कॉश्चन है अपने रिष्टे में विवा करनी की प्राथा को क्या कहा जाता है गोंड जन जाती में अपने रिष्टे में मतलब खुद के रिष्टे में भाई बहन, मोसा, मोसी फुफेरी मेहन मेरी बहन, चचेरी बहन उन सब के साथ विवा करने को प्राथमिकता दी जाती है मतलब उसमें खुद के रिष्टे से खुण का जो रिष्टा होता है उससे ही वे विवा, खुण का तो नहीं मतलब खुद का खुण से नहीं लेकिन जो चचेरी फुफेरी ममेरी जो होता है उसकी बहनों से खुद के रिष्टे में ही ये विवा करने की प्राथा है वहाँ ये गौण जन जाती में जिसको हम लोग दूद लवटावा बिवा कहते हैं दूद लवटावा बिवा कहते हैं ये याद रखिएगा कोश्चन बहुत महत्तपून है ठीक है और ये गौण जन जाती में बहु बहु बिवा का भी प्रथा है मतलब एक से अधिक बिवा कर सकते हैं ठीक है और इसमें विद्वा पुनर बिवा तलाग प्रथा ये सब भी मिलता है गोंड जन जाती में अगला कोश्चन है गोंड जन जाती के प्रधान देवता कोन है गोंड जन जाती के प्रधान देवता ठाकूर देव है ठाकूर देव है जो सूर्य का ही एक प्रतिरूप है और इस ठाकूर देवता को भी बूढ़ा देव भी कहा जाता है ठीक है? यह याद रखिए आप लोग अगला कोशन है अब हम लोग चेरो जनजाती से देखेंगे चेरो जनजाती जारखंड में कहां कहां बस रहे हैं? जो चेरो जनजाती है जारखंड में कहां कहां बसे हुए हैं इसका जमाव पलामु छेतर में है ना चेरो जनजाती का जमाव पलामु छेतर में है अब पलामु छेतर के अलावे रांची हजारी बाग जीला में ये समय बसे हुए हैं लेकिन अगर महतपून तरीके से पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा कहां पाया जाता है जहरकंड में तो वो पलामू जीला होगा अगला क्वेश्चन है चेरो जनजाती अपने को क्या कहते हैं जो चेरो जनजाती के लोग होते हैं वे लोग अपने आपको क्या कहते हैं अपने आपको चवहान राजपूत कहते हैं तो वे अपने टाइटल में सिह डालते हैं, नाम के अंत में सिह डालते हैं, सिह सब्द को जोडते हैं, ठीक है? अगला कोशिन है, चेरो जनजाती के संबंद किस प्रजातिय समूज से हैं? तो यहाँ पर भी आप लोग देख रहे हैं जनजाती का संबंध किस प्रजाती समूज है तो इसका आंसर होगा चेड़ो जनजाती का जो संबंध है वो द्रविड प्रजाती समूज से उसका संबंध है ठीक है? यह याद रखिए अगला question है चेरो जनजाती को कितने गोत्रों में बाटा गया है जैसे अभी इससे पहले गोंड जनजाती देखे जिसमें तीन वर्गों बटा हुआ है तुसरी तरह से ये question पूछा है कि जो चेरो जनजाती है उसको कितने भागों में बाटा गया है कितने गोत्रों में बाटा गिया है तो इसका आंसर होगा साथ गोत्रों में बाटा गिया है ठीक है तो इसका साथ गोत्र में कौन कौन से होगे मवार, कुवार, सनवत, रौतिया, मांज, सहनेत और महतो तो ये साथ गोत्र है चेरो जनजाती का ठीक है अगला question है चेरो जन जाती में कितने तरह के विवा होते हैं चेरो जन जाती में कितने तरह के विवा होते हैं तो इसका answer होगा तीन तरह के विवा होते हैं एक है डोला दूसरा है गराओं और तीसरा है चड़ाओं तो ये तीन तरह के विवा होते हैं और ये जो डोला और गराउं विवा है वो गरीब कन्या पक्च वालों के द्वारा किया जाता है और इस विवा में कन्या पक्षक वाले लोग वर्ग के घर मनलब जो लड़का घर होता है उसके घर में जाके विवा करते हैं और यह चड़ाव विवा होता है वो मतलब मध्यम वर्गिये उच वर्गिये जो परिवार होते हैं संपन परिवार होते हैं उनके द्वारे ये चड़ाव विवा किया जाता है जो कन्या के घर में ही संपन किया जाता है अगला कोश्चन है जारकन की कौन से जन जाती पहाडों और जंगलों में रहना पसंद नहीं करती क्योंकि आप लोग देखिएगा कहीं भी जो भी बुक्स पढ़ेंगे हम लोग जन जाती हों के तो वो लोगों का actual निवास अस्थान कहां रहता है जहां जंगल, पहाड, परवत जहां जंगल छेतर होते हैं वनों से भरपूर रहता है खनी संपदा तो यह सब की जगह पे हम लोगों देखने की जन जाती हों का निवास अस्थान दाता है लेकिन क्योशन में ये पूछा जा रहा है कि कौन से जन जाती है जो पहाडो और जंगलों में नहीं रहना पसंद करती है तो इसका आंसर होगा छेरो जन जाती है चेरो जन जाती के लोग पहाडो और जंगलों में रहना पसंद नहीं करती है अगला क्योशन है चेरो जन जाती का परमुख देवता कौन है तो इसका आंसर होगा चेरो जन जाती का परमुख देवता सीव और पारवर्ती है ठीक है सीव और पारवर्ती चेरो जन जाती के धार्मिक प्रधान को क्या कहा जाता है चेरो जन जाती का जो धार्मिक प्रधान होता है जो पूजा पाठ करता है धार्मिक जो विधी होती है उसको पूरा करने का जो काम करता है धार्मिक प्रधान वो कौन होता है तो इसका आंसर होगा बैगा ठीक है तो आज हम लोग 16 कोशन देखें जो गोंड जन जाती और चेरोज जन जाती संबंदी था तो आज के लिए इतना ही तो यह जो महत्तपून कोशन है उन सबको आप लोग ध्यान से देखिए समझिए पढ़ने का प्रयास कीजिए समझने का प्रयास कीजिए हरे कोशन को है ना तो आज के लिए नहीं आप लोग अपने घरों में रहिए रक्षित रहिए और हाँ एक बात और जो लोग देके स्टेडी का वाटसप ग्रूप से जूड़ना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है उसमें जाकर आप लोग लिंक में जाईए और आप आप लोग ऑटोमेटिक ग्रूप जोइन कर लिजिए तो आप लोग अच्छिति से रहिए बढ़ाई कीजिए तो आज के लिए नहीं बहुत बहुत धन्यवाद